दोस्तों बारिस के टाइम इस दुकान वाले के सामने एक गरा गड़ा था इसमें रोजाना कोई न कोई गिरते राता था ये दुकान वाला इन लोगों को देखकर खूस हो जाता है और इसके दुकान पर बैठने वाली लोगों को ये बताता है कि इस गड़े में रोजाना 25-30 लोग गिरते हैं तभी एक आद्मी पलसर से आता है और इस गड्डे को देखकर गारी को रोक देता है और जाके बगल से एक पेड की डाली को लेगे आता है और गड्डे के buckets लगा देता है ताकि कोई गिरे न जैसी ही ये आद्मी वहाँ से जाता है ये दुकानवाला पेड क डाली को हटा देता है और डाली हटाने के बाद लोगों का फिर से गिरना सुरू हो जाता है उसके दूसरे दिन फिर से पलसर वाला आदमी आता है और फिर से पेड की डाली को गड़े में लगा देता है जब ये दुकान वाले से पूछता है कि पेड की डाली को कौन हटाता है तो ये कुछ भी नहीं बताता है जैसे ही वो आदमी जाता है तो फिर से दुकान वाला प्यड की डाली को हटा देता है लेकिन ये इस बार छुप करके देख रहा होता है उसके बाद यहां से चुप चाप चले जाता है दोस्तों आगे क्या हुआ या जानने से पहले अगर दारू पिते हो तो कॉमेंट में अपना नाम बताओ मैं देखना चाहता हूँ कि पानी पिने वाले ज्यादा लाइक और सब्सक्राइब करते हैं या दारू पिने वाले ज्यादा कॉमेंट करते हैं तो तीसरे दिन ये आदमी ट्रेक्टर लेके आता है और इसके दुकान को झाल झाल